नमस्कार, आप देख रहे हैं india khabar live, आपके साथ मैं अनुव्रत शर्मा। खबर आ रही है, गुजरात सरकार ने गप्पी फिश का कार्यक्रम गुजरात में लागू किया है। यह कार्यक्रम मलेरिया और डेंगू के नियंत्रण और रोकथाम के लिए रखा गया था। कार्यक्रम के अनुरूप आज गरुड़ेश्वर तहसील के आरोग्य विभाग के कर्मचारी भूमलिया गांव के तालाब में फिश छोड़ने को आए। इस कार्यक्रम में गरुड़ेश्वर तालुका के हेल्थ सुपरवाइजर मितेश भाई भट्ट भी जुड़े हुए थे। कार्यक्रम के बारे में मितेश भाई भट्ट ने क्या कहा, आइए उनसे सुनते हैं। india khabar live के लिए गुजरात नर्मदा से गौतम भाई व्यास की विशेष रिपोर्ट।
गुजरात सरकार द्वारा गप्पी फिश का कार्यक्रम बाहर लागू किया गया है। इस इस कार्यक्रम के भागरूप आज हम गरुड़ेश्वर तहसील के कर्मचारियों द्वारा भूमलिया गांव के तालाब में गप्पी फिश जो है वो छोड़ने को आई है। यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हो कि तमाम कर्मचारी द्वारा गप्पी फिश भूमलिया गांव के तालाब में छोड़ने के लिए आई है। इस कार्यक्रम के भागरूप आज रोज हमारे साथ गरुड़ेश्वर तालुका सुपरवाइजर मितेश भाई भट्ट साहब जुड़ चुके हैं। आइए हम उनसे ही जानने का प्रयास करेंगे कि ये पूरा कार्यक्रम क्या है।
गुजरात सरकार के माननीय आरोग्य मंत्री नितिन भाई पटेल साहब से के सीधा नियंत्रण द्वारा आज नर्मदा जिला के मुख्य जिला आरोग्य अधिकारी डॉक्टर के पी पटेल साहब, नर्मदा जिला के जिला मलेरिया अधिकारी परीख साहब और तहसील के आरोग्य अधिकारी डॉक्टर सुमन साहब के मार्गदर्शन हेठड़ आज हम ये गरुड़ेश्वर तहसील के भूमलिया गांव में जो बोरिया पीएचसी में आती है, वो तहसील के जो भूमलिया गांव का जो तालाब है वहाँ आज हम वो गप्पी फिश डाल रहे हैं, जिससे मलेरिया नियंत्रण होता है। उसकी जो गप, मच्छर के जो लार्वा होती है उसको जो पोरा बक्सक बोलते हैं ये गप्पी फिश को, और उसके जो पोरा होता है उसका वो गप्पी फिश नाश करती है और उससे वो मलेरिया नियंत्रण होता है। तो ये मलेरिया निकता है और सरकार की 2022 तक की पॉलिसी रही है कि मलेरिया नियंत्रण हो, इसलिए गुजरात सरकार के द्वारा ये मार्गदर्शन मिला है कि गप्पी फिश अब तालाबों में छोड़ा जाए और जो मलेरिया का वाहकजन्य है रोगचाला इसको कंट्रोल में किया जाए।
india khabar live से मैं गौतम व्यास, गुजरात नर्मदा।